नमस्कार ABC चैनल में आपका स्वागत हैं मैं हूं सचीन स्रिवास्तोर आप मेरे साथ देखेंगे आजमगड से जोड़ी खबरें आजमगड में कुरुना की गाइड लाइन का पालन करते हुए अकीदत और साथगी के साथ महरम मनाये गया देश शाम को ताजिये निकाल कर घरों के प्रांगड में रखे गया रात में ताजियों को सुपुर्दे खाक किया गया इस बार भी प्रतिबंद के चलते ताजिया जुरूस नहीं निकाला गया हालाकि लोगों ने अलग-अलग किस्म के ताजिये तियार की हुए थे सांकेतिक रूप से मुहर्म मनाया इस दोरान पुलिस प्रिशाचन सुरक्षा में अलर्ट रहा हजरत इमाम हसन हुसें सहित करबला के शहीदों की याद में मातमी पर्व मुहर्म शुकरवार को मनाया गया कर्बला के शहीदों की याद में शुकरवार को अकीदत मंदों की ओर से रोजार रखा गया अकीदत मंदों ने शहीद कर्बला के जानसारों को याद कर खिराज अकीदत पेश की अरे आप सोचो, आज इमाम को हम अज़ा किस तरह चले, आए मौला हम तो आपको सही से पूर्सा भी ददे सके, हम तो मादम भी ना कर सके, ए अज़ा दा दो, ये सुबह आशूर जब नमुदार हुई, ये पोई आउट नहीं था, ये अज़ा का हुसा है उसे, जिनों ने हर मौला पाज रोमरा की आता है, एक एक बाद एज़ा देते रहे, एक एक कुर्बानिया देते रहे, यहां तक कि जब सब शहीद हो गए, कासीद हो गए, ये बाबा, हमें भी एज़ादक दे दो, एक मन तो सख से दी, पाउं तरहें के है, ये दिने ज़ार कहते है, अकबर, कंगीन माहौल में वने पर्व के दोरान कर्बला के शहीदों की दास्तान सुन हर शक्स रो पड़ा, शिया कमिटी के चेर्मेन सेद हुसेन ने कहा, कि आतंगबाद के खिलाफ ये पहली लड़ाई थी, असल में कर्बला के शहीदों की याद में ये कोई तेवार नहीं, बलक में हम लोग मजली से करकर करकर के उसे कारिकरन को खटम कर रहे हैं, ये हज़रत इमाम हुसाइन अलई इसलाम ने जिनों लो आतंगबाद का पहला विरोत किया था, उसके लिए हम लोग ये परज़र्शन करते हैं, हमेशा ये रसूल आल्ला के नवासे को तीन दिन का भूका प्यासा करवला में शहीद किया गया, उसी के उपलज में उन्ही की याज में ये हम गम मनाते हैं, ये हमाला कोई तहवार नहीं है, ये हमाला सोग है जिलादिकारी राजेश कुमार ने अधिकारियों को निर्देश दिये की परिक्षा को पारदर्शी, इमानदारी एवं शुचिता के साथ संपन कराना सुनेशित करें उन्होंने कहा कि परिक्षा केंदर पर केंदर व्यवस थापक सभी कक्षाओं में शत्र प्रतिशत निर्ख्षकों की तैनाती सुनेशित करेंगे उन्होंने कहा कि यदि किसी कक्ष में कक्ष निरक्षकों की संख्या निरधारिज संख्या से कम है तो केंदर ववस्थापत के वरुद काली कारवाई की जाएगी जलादिकारी श्री राजेश कुमार नियुक्त निर्देश आगामी 24 अगस को आयो जित होने वाली प्रारंबिक अहरता परिक्षा 2021 की तयारियों की समीक्षा करते हुए दिये उन्होंने कहा कि ये परिक्षा इस वर्ष की सबसे बड़ी एवं महत पून है इसे सकुशल एवं नकल विहीन संपन कराना हम सब का दायत्व है उन्होंने कहा कि प्रतेक दशा में प्रश्ण पत्रों की सुरक्षास तोने शित की जाए प्रश्ण पत्रों को कक्षा में ही वीडियो कैमरे एवं चात्रों की उपस्तिती में ही खोला जाएगा एवं सील किया जाएगा जिलादिकारी ने निर्देश दिये की कंपणी बी एवं सिक्टर मजिस्ट्रेट आपसी समवन में स्थापत कर फुल प्रूफ सुरक्षा में प्रश्ण पत्रों को ट्रेजरी से नरधारी समय से प्राप्त कर परिशा कींद्रों पर पहुचाना स्थोने शित करेंगे श्री राजेश कुमार ने कींद्र ववस्थापकों को निर्देश दिये कि परिशा में किसी विप्रकार का वेवधान उतपन ना हो इसलिए सिटिंग प्लान पहले से सुनेश्चित कर लिया जाए उन्होंने कहा कि प्रतेक कक्षा में ब्लाइक बोर्ड पर कींद्र का कोड बड़े एवं साफ अक्षरों में अंकित किया जाना सुनेश्चित करें उन्होंने कहा कि किसी भी कीमत पर परिशार्ती कक्ष में मुबाइल बैग ना ले जाने पाए उन्होंने कहा कि परिख्षा कींदरों पर बैग और मोबाइल रखने की व्यवस्ता सुनिशित की जाए जिलादिकारी ने परिवहन रेल्वे एवं पुलिस विभाग के अधिकारियों को परिछार्तियों को सकुषल लाने एवं ले जाने के लिए आवश्यक ववस्ता सुनेशित करने के निर्दियेश दिये उन्होंने परिभान विभाग को निर्देश दिये कि बसों की संक्य आवें ट्रिप को बढ़ा दिया जाए उन्होंने कहा कि परिक्षा कींद्रों से बस स्टेशन एवं रेले स्टेशन तथा टेंपो एवं आटो के परियाब ववस्था कराने के निर्देश दिये जलादिकारी ने जी आरपी एवं रेल्वी के अधिकारियों को रेल्वी स्टेशन पर सुरक्षा के व्यापक प्रबंद के नर्देश दिये उन्होंने कहा कि स्टेशन पर भगदर जैसी इस्तिती ना उत्पन हो इसका धियान रखा जाए उन्होंने कहा कि इस सक्रे रास्ते पर खास करके पेट्रॉलिंग कराई जिसे जाम की इस्तित्य उत्पन नहें हो उन्होंने कहा कि सभी चौज़ा है एवं प्रमुत मार्गो पर पर पुलिस की पर्याओ ववस्था सोने शित करें ताकि जाम एवं अन्य कोई अवरोध उत्पन न ना हो। चritवालिट न रहेए chats saagin और अवरोध जबिश तैनरी को बटाती है खोई में ख़ी। और रहा है समया जावाय सब्टिश हरा गाना है कैसे जायेगे कैसी के बरिश्थ'll के बारती जंता पार्टी के विधान सभात रॉल्या के पांचों मंडलोंगी योजना बैठा कपटेल इंटर कॉलिज के प्रांगण में संपन हुई कारिकर्म के मुख्य अतिती बीजेपी प्रदेश उपाधियच एकी शर्मा तथा विशिश रहतिती भाजपाजला अधियच लाल गंज रुशी कांत राय रहे कारिकर्ताओं द्वारा सरुप्रथम जिले की सीमा लोहरा टोल प्लाजा पर मुख्य अतिती अर्विन कुमार शर्मा का रमा कांत मिश्रा के नित्रित में जोर्दा स्वागत किया गया ततपशाथ पटेलेंटर कॉलिज प्रांगर में सरुप्रथम दी प्रजलित कर योजना बैठक का शुबारम किया गया कारिकर्यम की अध्याचिता सुनील पांडे तथा संचालन हरीश दिवारी ने किया अपने संबोधन में एक ये शर्मा ने बताया कि हमें भी कुछ जिम्मदारी दी गई है उसी के लिए यहां आए हैं भारती जनता पार्टी एक परिवार है यहां न कोई छोटा है न बड़ा है हम सब समान है यहां न कोई यूचा है ना नीचा है मेरी कोई राजनैतिक प्रिष्ट भूमीन नहीं रही मेरे पिता जी भी एक क्रिशक परिवार से थे मुझे नौकरी छुड़वा कर एक नई जिम्मदारी दी गई है बाच्पा हमारी और आपकी पार्टी है इसमें कोई भाई भतीजाव वाद नहीं है समाजवाद नहीं है परिवार वाद नहीं है आगामी विधान सभाचनाओ को लेकर कारिकरताओं में घजब का उच्सा है यही कारण है कि बड़ी संक्या में आज कारिकर्ताओं पस्तित हुए उन्होंने कहा कि इनी उत्साहित कारिकर्ताओं की बदौलत जन्ता के समर्थन में भारती जन्ता पार्टी 2022 के वधान सवाचनाओं में एक बार फिर से प्रदेश में प्रचंड बहमत की सरकार बनाएगी कारिकर्ता बहुत देर से यहां अपने वरिष्टों की अपने लेताओं की बात सुनने के लिए कत्रित हुए है उसे मंत्र लेने के लिए उपस्तित हुए है मैं उन्कारिकर्ताओं का बहुत धन्यवाद करता हूँ जो इवार जेक्षी है और पदा दिकावी गड़ है उनका भी बहुत धन्यवाद करता हूँ मुझे यहाँ राज जेके नेत्रित में इनका करताहों से मिलकर उनका हाउसला बढ़ाने और उनका मार्गदर्शन करने का दाईतु दिया था मानत्ता की सेवा के लिए बिलर्या की चुंगी छेत्र में हम सर्जिकल होस्पिटल प्रतेक शुकरवार को फ्री क्लीनिक सेवा प्रदान कर रहा है जिससे बड़ी संक्या में हर अफ्ते गरीब वा कमजोर वर्गों की लोग लाभानवित हो रहे हैं बैतर वसटीक परामर्श वा मार्गदर्शन उन्हें प्राप्त हो रहा है MS General Surgery डॉक्टर फुरकान अहमद हड़ी वा जोड रोग विशेशा के डॉक्टर फरहान अहमद यहां अपनी सेवाएं प्रदान कर रहे हैं प्रतेक शुकरवार को डॉक्टर गरीब मरीजों का निशलक उपचार कर रहे हैं उन्हें उचित परामर्श प्रदान कर मार्ग दर्शत कर रहे हैं डॉक्टर फुरकान अहमद ने बताया कि समाज के सेवा भाव को लेकर हॉस्पिचल परिवार प्रतेक शुकरवार को डॉपिदी का आयोजन करता रहा है समाज से जो अब तर प्राप्त किया गया उसे वापस दिये जाने की मंशा के साथ आयोजन किया जा रहा है आज भी तमाम ऐसे लोग हैं जो फीज देने में सक्षम नहीं है ऐसे मरीजों की सेवा वह उन्हें निशुलक उप्चार प्रिदान करने के उदेश को लेकर हम सर्जिकल होस्पिचल प्रतेक शुकरवार को निशुलक क्लीनिक का योजन कर रहा है जो हम समाज से लेते हैं कुछ समाज को वापस भी करना चाहिए तो हमने एक फ्री क्लीनिक शुरू की जो हर शुकरवार को सुबह नोबे से लेके शाम पाँच बे तक हम करते हैं हमें हमारा बेटा है डक्टर फरहान और्सपेडिक सर्जिन वो भी करते हैं और इसे मरीज से कोई शुल्क नहीं लिया था परामर्श बिलकुल नहीं शुल्क होता है और इसमें तकरीबन सो से डेड़ सो मरीज हर शुकरवार को आते हैं और ये पादा उठाते हैं इसमें वो गरीब लोग भी हैं बाकि जिनके लिए शुरू किया गया था कि इस हमाज का वो वर्क जो हमको फीस भी नहीं देने लाइक हो वो भी आए वो भी अच्छा है अच्छी सलाप आए यहां पर तो आते हैं ऐसे लोग उसी में गरीब लोग फादा होता है इसमें कहीं कोई कमी नहीं करेंगे पत्तंग उणाने को लेकर बच्छों के बीच हुए विवाद ने इसकदर विकराल रूप लिया कि देखते ही देखते मारपीत में दो लोग घायल हो गए मामला शहर कोतवाली के महला अनंतपुरा का है मामले में पेड़ित पक्ष ने शहर कोतवाली में लिखी तहरीर दी लेकिन कोतवाली पुलिस ने अभी तक मुकदमाद दर्ज नहीं किया उल्टा पेड़ित पक्ष के लोगों ने खुद को पकड़ कर जाने का आरोप लगाया अनंतपुरा ने वासिनी उन्मिला सोन कर पत्नी कहला सोन कर कारूप है कि बच्चों की बीच पतन उडाने को लेकर जगड़ा हुआ कुछ लोगों ने बीच बचाओ कर शान करा दिया लेकिन इसके बाद बंगो ने घर पर चड़ कर उसके लड़के सनी सोनकर को जम कर मारा पीचा और भी बचाओ करने पर मुझे भी पीचा गया इसकी शकायत थाने पर करने पर कोई कारवाई नहीं हुई उल्टा पुलिस हमें परिशान कर रही है पीडित पक्ष ने गुहा लगाई कि मुकदमा दर्च कर दोशियों पर सक्त कारवाई की जाए दिपेंदरा चड़ाउ ले रहा कि तोने चला मारा हम पीचे से आवbies लिए य कोई構शा हूं आ हमरे लेका कि मुझे मुण पर सक्षे कि सकित हमार जाए वाड़ी बंद का देले पतो हैं तो दिलावरी वाली है तर्फ पर घर लिए तो थाने पर मोरं कोई सुनवाई मदानव है ना टूंद्त है हम लोग कहा हम सब Credit सी लाते हैं यह भेष अधि हमारे घर आंए हमारे लड़के को अने लिए के अलमानगड़ी पतंग में था दूसरे से जगड़ा था यह अपने पर इस लेकर मारने लगें यह नवारे पदासि मारें नदा से मारें कपार फट गया इसके बाद यह अपने बहुत दभंग बनाते हैं जब बहुत जिसी को मार देते हैं अग्यों कर दो दो समाजवादी पार्टी के कारिकरताओं की द्वारा तंसान नदी के मोहटी कहाट कोल घाट में 25 रुपए गैस मुले वृध्धी और पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों को लेकर जल्द सत्य अग्रह किया गया समाजवादी योजन सभा के पूर प्रदेश कारिकारी ने सदसे लाल जीत करामती कारी ने कहा कि ये सरकार जब से आई है महंगाई चरम पर है कोई ऐसा दिन नहीं है जिस दिन पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ नहीं रहा है और दो दिन पहले पचीस रुपए गैस सिलिंडर का दाम बढ़ा कर नौसो पचास रुपए कर दिया गया उजवला गैस कनिक्शन जनमाता बहनों को मिला है उनको सबसे दिन नहीं मिल रही है और इस सरकार में गरीबों को महंगाई परिशान कर रही है ये सरकार गरीबी नहीं मिटाना चाहती है ये गरीबों को ही मिटा देना चाह रही है और मिटा भी नहीं पा रही है बाचपा सरकार जब से आई है सिर्फ बिजनसमैन लोगों को स्वाइदा पहुचा रही है किसान, नौजवान, मल्दूर चात और सभी समाच के लोग परिशान है सभी लोगों का शोशर हो रहा है और जनता 2022 का इंतजार कर रही है इनको जवाब जरूर देगी 2022 में इनको खार फेकेगी तमसा नदी के मौठी घाट पे, कोल घाट आजमगड में आज हम लोग सत्यागरा की है और जो दो दिन बहले गया सिलेंडर का पचीज रुपया दाया गया था उसको ले करके हम लोग भी परदर्शन केए हैं सबको घैस सिलेंडर फिरी फिरी में में बाट करके और आज दाम कर दिया है 950 रुपय गैस का परसों का फिर 25 रुपय पढ़ा दियें तो यह जब से सरकार भाजपा की आई है तब से स्रिप महंगाई ही महंगाई महंगाई ही महंगाई कर रही है यह लोग कहते थे भरष्टा चार यह पेट्रोल डीजल का दाम इसमिती रानी जी लेकर गैस सिलेंडर ब है मन्तरिजी सबी लोगों से पूछना चाहता हो भाजपास सरकार से यह अब क्या है यह डाइन से अब क्या चुडैल होगई या सैतान होगई अब क्या होगई अब यह बताएं यह महांगाई गैस को बाट करके गरीबों का पैसा था ओभी जो है कि अपने द्हें में डाले पेट्रोल कदाम बढ़ा करके डीजल कदाम बढ़ा करके पेट्रोल कदाम सो के पार्थिजल कदाम सो के आज पास Amazon का तेल 200 के पार हर एक समान इनके सरकार में सब जो है कि महांगा करने का काम की हैं आज उसको ले करके हम लोग जल सत्यागरा की हैं तमसा नदी में और अगर यह लोग कम नहीं करते हैं तो बिर्यादान दोलन करने के लिए हम लोग पुरा बाद रहेंगे अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद वहाँ पर जीवन काफी मुश्किल हो गया है इस बीच हालात बिगड़ने के कारण कई भारती इस वक्त वहाँ फसे हुए हैं जिने निकालने के कोशिशने की जा रही हैं उतरप्रेस के आजमगर जिले के मुबारकपूर के नराव गाउं के रहने वाले धर्मेन चोहान भी शामिल हैं धर्मेन के परिवार के मताबिक उनके अलावा करीब 28 लोग इस्टिल फैक्टरी में फसे हैं इनमें गोरकपूर दिवरिया और आसपास के इलाकों के लोग शा हैं और उसे बड़ी मुश्क्रि से बात हो पा रही है ऐसे में परजनों ने भारा सरकार से अपील की है कि जल्द से जल्द उन्हें वापस लाया जाए आजमगर के धर्मेन चोहान के पिता हर्पूर चोहान के मुताबिक फैक्टरी में सभी यूकों को अलग-अलग कमरों मे बंद किया गया है कमरे के बाहर निकलना मना है फैक्टरी मालिक सिर्फ यही बात कह रहा है कि जब इस्तिती बेटर होगी तब किसी अनरास्ते पर विचार किया जाएगा अब अफगानिस्तान में फसे लोगों को भारत सरकार से उम्मीद है कि उन्हें सरुक्षित निकाल ल अब भारत की कोशिश वहां पर फसे सभी भारती नागरिकों को वापस लाने की है इसको लेकर त्यारियां की जा रही है अच्छा बाचीत भाइलाल है अशुगम बात कईले लें काल आम ठीक हैं दिवटी कारत है अच्छा कहां काम करते रहना हूँ विदेश में अच्छा इस्टिल फैक्टरी में को नहीं है तो कब से रहना हूँ हां पर दू साल हूँ अच्छा तो अब का इस्टिति होगे उहां पर पता चला लूहां पर बावाल वाल जो इसांब खराब चला थिया जाज लोन आवे करना घरे अस चार दिन का आख एम बेहने पर सो गाड़ी पकड़ाए पर जाहाज तु फलाइठ होई तो ले बीच में बंफल तू पोर देना को नहीं चला है त अब कहते हैं तो प्रक पता किसतिती बारे में कुछ पता है वहीं चैसे बामोम के बारे में पर दिक्कत हो रही है वारहें होने शिर्ण कोई सब कर रहें हैं ज्ट रहने आंदर ही काम सब ल्त जाने हं दितने सब अपर बुडर जायें तो आप क्या चाहते हैं कि हमारे उत्तरपरदेश में हमारे चाहचा सब चेहाचांके in अच्छा आप लोग को कैसे पता चला कि अपको सोचल मीडिया से पता चला अच्छा अब भी बता रहे थे कि यह सब लफ़रा होने वाला है भाति जन्ता पार्टी ने आयोध्या के नाम पर वोट लेकर दोखा धड़ी करने का काम किया है इनकाउंटर के नाम पर ब्रामहर समाज के मजबुत लोगों को मारा जा रहा है पुरे प्रदेश में एक एक घटना उस पता चलता है कि ब्रामहों से कितना नफरत या बीज़ेपी की सरकार करती है कानपूर में बिक्रू कांड में आदेश जारी हुआ कि एक भी ब्रामहर बचने न पाए हर्याना के साढ़े 17 साल के लड़के को बोली मारती गई आसपास के 50 ब्रामहर लोगों को जो कोलकता मुमई जैसे महानगरों में थे उन्हें पकड़ा गया और फर्जी मुकादमा जर्श कर जेल भी गया गया बसपा बहासचिव सतीशन मिस्टा ने यह सभी आरोप लगा कर आजमगण में बेज़बी सरकार को ललकारा सतीशन मिस्टा ने समझवादी सरकार को भी जमकर निशाने पर लिया कहा कि इनकी सरकार गुंडों माफियाओं की थी जिसे लोग भूले नहीं है बसपा के राश्टी महासचिव आजमगण के बालपूर्ख खरेला गाओं में प्रबूत ब्रामः सम्मिलन पहुंचे थे ब्रामः समाज को एक जूट करने के उद्देश से बसपा की चलाया जा रहे प्रबूत जंसम्मिलन करकम का आयोजन राश्टी महासचिव सतीशन मिर्टरा की अगवाई में किया जा रहा है जिसके कड़ी में आजमगर जन्पद में 34 सम्मिलन आयोजन किया गया जिसके मुखातिती सतीशन मिर्टरा है इस दुरान जन्पद में उनका करकरताओं ने भब स्वागत किया इस असर पर योगी के कथित रामराज पर सवाल खड़े किये सतीशन मिर्टर ने आरोप लगाया कि आजो जिहा में मंदिर रिमार के लिए लिया गया चंदा भारती चंदा पार्टी चुनाओं में खड़ करेगी मंच से बोलते हुए सतीशन मिर्टरा ने कहा कि भासपा सरकार ने सभी लोगों को 15 लाक दिने का ऐलान किया था दो करुण लोगों को नोक्ती देने की बात कही थी लेकिन नोक्रियां देने की बजाए चीनी जा रही है उन्होंने दवा किया कि 2022 की बिजान सभाच चुनाओं में बसपा प्रचंड बहुमत से सरकार बनाएगी इस असर पर पुर्मंत्री नकूल दूबे, लालगन संसर्थ, संगीता आजाद, विधायक अरिमदन आजाद, भूपरिंदर स्थिंग मुन्ना, कार्टम के आयोजक संतुस, मिस्टर सहिद पड़ी संचा में बसपा नेतावा कारकरता मौजूद रहे देखे, आप खुद देख रहे हैं, हज़ारों की संग्या में लोग यहां कठा हुए है, और करोना का सब पालन करते हुए, लोग कितना ध्यान से सब बातें सुनी हैं लोगों ने, और बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस है और मैं समझ रहा हूँ कि जिस तरीके से, इसी तरह का रिस्पॉंस जो आपने यहां देखा है, इसी तरह का रिस्पॉंस आज हमको हर जगहें मिल रहा है, और उससे यह साफ थावित हो रहा है कि जितना जैसे हम लोग बढ़ रहे हैं, वैसे रिस्पॉंस और बढ़ता जा रहा है, और लोग इतना परिशान हैं, दुखी है इ चुट्टी पाने के लिए इंतजार कर रहा है। और दिखाने जा रहा है इनको कि ये मजबूरी नहीं है। कि हम लोग बहुजन समाज पार्टी ना किसी दल के साथ गटबंदन कर रही है। और बहुजन समाज पार्टी गटबंदन जरू करेगी लिए किस से करेगी उत्तर प्रदेश की जनता से कर रही है। और हम अपनी पूर बहुमत की सरकार दोजार साथ में जो बनी थी उससे कहीं कहीं अधिक जा करके अपकी बार उत्तर प्रदेश में अपनी सरकार बनाने जा रहे हैं। बहन मायती जी को मुखवन देखेज अपकार इस तरह के जो बहुमत करेगी लोगों को सही मुद्दों से हटाने का किसान क्यों मर रहा है पांसो किसान मर गया अंदोलन करते करते उनको उसमें कोई फरक नहीं पड़ रहा है उनकी जमीन च्हिनने का योजना बना दी हमेशा हमेशा के लिए कानून बना के तीन टो मैलाओं के साथ हर दो घंटे में उत्तर प्रदेश में दुराचार हर दो घंटे में हो रहा है यह ऐसा तो प्रदेश चल रहा है और किसान लोग बेरोजगारी से मर रहे हैं लोगों का इलाज नहीं हो रहा है इतनी अनेकों समस्याइ इनके सामने आ गई हैं जो इनसे समाले नहीं समल रही हैं तो इसलिए ऐसी ही चीजों को ले करके कभी जन संख्या के बारे में कभी इसमें कि दो बच्चे हो एक बच्चा हो कभी कुछ करेंगे इसी तरह की बदांब बना करके ये लोगों को भटते से लोग अपनी रोटी रोजी पेट की परेशानी से अलग बच जाएं और इसमें लच के रहे जाएं और इसी लिए आपने देखा है कि अपने उनोंने कहा कि परचार प्रसार के लिए हर मॉएने चैन सो कड़् रूप्या खरचा करते हैं हर मैंने ये तो जन्मध की 80 वर्ष पुरादी रगुर नंदन प्रसाद रामिश्वर प्रसाद जोयलर्स आफशिव projection पूरानी पूत पुरानी आदंगड की नई व्रांज रामिश्वर प्रसाद जोयलर्स प्रतम तल ज्यालां समीगाश शौपिंग मॉल अधरी आजंगड। हमारे यहां सोने, चांदी, इवन हीरी की पूनेते हॉल मार्ग ज्यल्री 100% वापसी फरुपलग आसान इश्टों पर हॉल मार्ग ज्यल्री उचत मूले पर फ्राप करें ज्यल्री की शुदता मापने के लिए फ्री केरोमीटर की विवस्था चादी विवाह की करनी हो तयारी, या तेवहारों की हो फरीदारी आपके भरोसे पर हमेशा खरा उतरेगा रामीश्वर प्रसाज्वेलर्स प्रतमतल ज्यालांस मेगा श्रॉपिंग मॉल सिधारी आजमगड वोडेन टच भावरनात असमगड अकंप्लीट हार्डवेर रिज्टोर हमारे हां ब्रांडेट प्लाइवूड, फ्लस डोर, बिजाइनर डोर, पीबीसी डोर, खोर माइका, फैंसी हर्डवेर, किचन की चिमनी एवं माडिूलर किचन की एक्स्क्लूसिव रेंज उपलंग अपने अस्याने में लगाए चार्चान पहुंचिए वोडेन टच भावरनात असमगड